नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तर प्रदेश बुलेटिन की शुरुआत करेंगे मुख्यमंत्री योगी के साथ। आपको बता दें, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव द्वारा लोहे में लगे जंग के रंग को भगवा से मिलाए जाने पर पलटवार करते हुए रविवार को कहा कि ये सनातन धर्म और संत समाज का अपमान है। योगी ने रविवार को दरअसल एक ट्वीट किया जहाँ उन्होंने कहा कि हाँ, मैं भगवाधारी हूँ। ट्वीट में टैग किए गए वीडियो में योगी ने यह भी कहा कि जनसभा में डिंपल के गत शुक्रवार के बयान का जिक्र करते हुए सीएम योगी ने लिखा कि किसी का नाम लिए बगैर ही कि एक बात मुझे बहुत खटकी है। कल आपने सपा के कुछ लोगों के बयान सुने होंगे, वहाँ बयान सृष्टि का भी अपमान है, सनातन धर्म और संत समाज का अपमान है। भगवा को उन्होंने जंग के साथ जोड़ा है, लेकिन हाँ, मैं कह सकता हूं कि मैं भगवाधारी हूं। उन्होंने आगे कहा है कि हर उत्तर प्रदेश वासी ये कहेगा कि हम भगवाधारी हैं, इसीलिए बोलेंगे क्योंकि ये भगवा सृष्टि की ही ऊर्जा का रंग है। सूर्योदय जब होता है तो भगवान सूर्य का रंग भी भगवा ही होता है। गौरतलब है कि सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी पूर्व सांसद डिंपल यादव ने कहा था कि ये जो डबल इंजन की सरकार है, जब इंजन में जंग लग जाता है, जंग का रंग क्या होता है? मुझे लगता है जिस रंग से हमारे मौजूदा मुख्यमंत्री कपड़े पहनते हैं उसी रंग का होता है। तो ऐसे जंग वाले इंजन को हटाने का समय आ गया है। डिंपल ने यह भी कहा कि ऐसे जंग वाले इंजन को हटाने के लिए जनता तैयार है और ऐसे इंजन को लाने के लिए जो उत्तर प्रदेश को एक संपन्न प्रदेश बनाएगा, उसके लिए भी जनता तैयार है। और वहीं उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के छठे और सातवें चरण के मतदान से पहले राजनीतिक दलों ने प्रचार का जोर बढ़ा दिया है। इसी क्रम में सोमवार को गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कुशीनगर में सभा की और इस दौरान गृह मंत्री ने समाजवादी पार्टी के नेता और पूर्व सीएम अखिलेश यादव पर बड़ा हमला किया। उन्होंने अनुच्छेद 370 हटाने को लेकर अखिलेश यादव के बयान का जिक्र करते हुए कहा कि मोदी जी ने चुटकी में अनुच्छेद 370 को समाप्त कर दिया। अखिलेश जी ने कहा कि अगर अनुच्छेद 370 हटा तो खून की नदियां बहेंगी। अरे अखिलेश, किसको डराते हो भाई? हम डरने वालों में से नहीं हैं। अनुच्छेद 370 हटा और खून की नदियां तो छोड़ो, किसी की कंकड़ चलाने की हिम्मत भी नहीं हुई। उन्होंने आगे कहा कि अखिलेश जी सरकार में उन्होंने संकट मोचन मंदिर पर हमला करने वाले आतंकवादियों का केस वापस लेने का काम किया था। हाईकोर्ट ने इस आदेश पर स्टे लगा दिया और बम धमाके करने वाले आज भी जेल में हैं।
पाँच चरण में क्या हुआ है जानना है क्या?
अरे जोर से बोलो भाई, मैं थका हूं, पांचवी सभा है, आपको क्या हुआ है? जानना है क्या? पक्का? देखिए पांच चरण में।
और यूपी चुनाव के बीच मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज गाजीपुर में एक रैली को संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने अखिलेश यादव पर जमकर निशाना साधा और सभा को संबोधित करते हुए सीएम शिवराज सिंह चौहान ने अखिलेश यादव को दंगेश कहकर संबोधित किया है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मेरा मानना है कि पीएम मोदी का जन्म भारत में राक्षसों को खत्म करने और लोगों का कल्याण करने के लिए हुआ है। पीएम मोदी ने आज चार केंद्रीय मंत्रियों को यूक्रेन से सुरक्षित निकालने के लिए भेजने का फैसला किया। उन्होंने अखिलेश यादव पर भी तंज कसते हुए कहा कि अखिलेश यादव आज के औरंगजेब हैं। जैसे औरंगजेब ने अपने पिता को बंद कर दिया और सत्ता की बागडोर छीन ली, जब वो अपने पिता के नहीं हो सकते तो जनता के कैसे हो सकते हैं। दरअसल यूपी के गाजीपुर में एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी की वजह से ही भारत में वैक्सीन बनी है। अखिलेश ने कहा कि ये मोदी की वैक्सीन है, लेकिन चुपचाप खुद वैक्सीन लगवा लिया। अखिलेश यादव की सरकार में 700 से ज्यादा दंगे हुए और अखिलेश अखिलेश नहीं है, दंगेश हैं। आगे बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव अब अपने अंत की ओर बढ़ रहा है। पांच चरण का मतदान हो चुका है और अब केवल दो चरणों का मतदान बाकी है, जिसे देखते हुए राजनीतिक दलों ने चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक दी है। इस दौरान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रविवार को आजमगढ़, लालगंज और बलिया के बैरिया में चुनाव प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अब उत्तर प्रदेश में डबल इंजन नहीं बल्कि ट्रिपल इंजन की सरकार चलेगी। एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा है कि यूपी में सरकार में नरेंद्र मोदी का विजन होगा, योगी आदित्यनाथ का मिशन होगा और जनता का पार्टिसिपेशन होगा। आगे ये भी कहा गया कि आत्मनिर्भर भारत है ये और यहाँ पर अब सिर्फ गोली नहीं बल्कि गोला बनने लगा है। उन्होंने ये भी कहा कि ब्रह्मोस मिसाइल से लेकर लड़ाकू विमान तक बनाए जा रहे हैं। बीजेपी नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि आने वाले दिनों में भारत दुनिया के देशों से हथियार खरीदेगा नहीं बल्कि हथियार बेचने वाले देशों में शामिल होगा। राजनाथ सिंह ने आगे ये भी कहा कि पहले सरकार में खनन घोटाला, एम्बुलेंस घोटाला, यमुना रिवर फ्रंट घोटाला होता था, गुंडे और माफियाओं की चलती थी, लेकिन अब प्रदेश में भय और भ्रष्टाचार के लिए कोई जगह नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि माफियाओं को पता है कि अब योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर चल जाएगा। उत्तर प्रदेश में सरकार अपराधियों के सहयोग से नहीं बल्कि जनता के सहयोग से चलाई जाती है। आगे राजनाथ सिंह ने अपनी सभा में कहा है कि जनता को भय और भूख से आजादी नहीं दिलाने वाला समाजवादी नहीं हो सकता और उन्होंने कहा कि सच्चा समाजवादी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं।
कांग्रेस के स्टार प्रचारक इमरान प्रतापगढ़ी ने बस्ती की रुधौली विधानसभा में जमदाशाही में एक जनसभा की और कांग्रेस प्रत्याशी बसंत चौधरी के लिए जनता से वोट मांगे। लेकिन इस दौरान हमेशा की तरह ही उनका शायराना अंदाज देखने को मिला है। अपने चिर परिचित अंदाज में इमरान प्रतापगढ़ी ने गजलों से लोगों को मनोरंजित किया और उनका ध्यान अपनी ओर खींचा है। मीडिया से बात करते हुए इमरान ने बीजेपी पर हमला भी बोला और कहा कि प्रदेश में एक पार्टी है जो शमशान, कब्रिस्तान और जिन्ना की ही बात कर रही है। रुधौली में चुनाव प्रचार के दौरान इमरान प्रतापगढ़ी ने बीजेपी पर भी जोरदार हमला बोला और कहा कि कांग्रेस पार्टी के घोषणा पत्र की जमकर तारीफ की। उन्होंने ये कहा कि यूपी में एक ऐसी पार्टी है जो शमशान, कब्रिस्तान, जिन्ना पर बात कर रही है, लेकिन कांग्रेस पार्टी सिर्फ मुद्दों पर बात करती है। वो महँगाई, रोजगार पर बात कर रही है। हमारे मुद्दे बहुत साफ है, हम हिंदू मुसलमान से ऊपर उठकर राजनीति करना चाहते हैं। इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि प्रियंका जी ने अलग-अलग घोषणा पत्र जारी किए हैं। महिलाओं, युवाओं, बुनकरों के लिए घोषणा पत्र जारी किए गए। हम उत्तर प्रदेश में बदलाव की राजनीति चाहते हैं। तो वहीं सपा बसपा पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि पिछले पांच सालों से सरकार मुस्लिम पर अत्याचार कर रही थी, तो ये लोग कहाँ थे? पिछले पांच साल का इतिहास देख लीजिए, सिर्फ कांग्रेस पार्टी ही खड़ी रही। और इसी बीच कोरोना की तीसरी लहर के बाद अब चौथी लहर को लेकर लोगों के बीच चर्चाएँ तेज हो गई हैं। इसी बीच आईआईटी कानपुर से एक बड़ी खबर भी सामने आई है। इस खबर के अनुसार आपको बता दें कि देश में अब कोरोना के मामलों में तेजी से कमी आ रही है। कोरोना की तीसरी लहर के बाद अब चौथी लहर को लेकर भी लोगों के बीच चर्चाएँ काफी तेज हैं। इसी बीच अब आईआईटी कानपुर से एक बड़ी खबर सामने आई, जहाँ पर प्रोफेसर राजेश रंजन का यह कहना है कि देश और दुनिया में कोरोना की चौथी लहर एक साथ आने की उम्मीद नहीं है। इस दौरान आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर राजेश रंजन ने अपने गणितीय एसआईआर मॉडल के जरिए चौथी लहर पर एक आकलन भी जारी किया है, जिसमें उन्होंने ये सामने रखा कि सामने आया तथ्य ये है कि कोरोना की अगली सभी लहरें स्थानीय स्तर पर ही दिखाई देंगी, यानी किसी खास क्षेत्र या किसी राज्य विशेष के कुछ ऐसे हिस्सों में यह हो सकता है। उन्होंने ये भी संभावना जताई है कि हो सकता है कि केस तेजी के साथ बढ़ें, लेकिन लोग जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे। लोगों में टीकाकरण और ओमिक्रॉन को इसकी प्रमुख वजह माना जा रहा है। हालाँकि उन्होंने ये कहा है कि हमें ये देखना होगा कि नई लहर कितना नुकसान पहुंचाती है, लेकिन अब पहली और दूसरी लहर जैसे हालात नहीं होंगे।
हाईवे पर एक वाहन की टक्कर से कांवड़िए की मौत हो गई है। मौके पर पहुँची पुलिस ने घटना की सूचना मृतक के परिजनों को दी। साथ ही आपको बता दें कि शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पुलिस टक्कर मारने वाले वाहन की तलाश कर रही है और गौतम बुद्ध नगर ज़िले के ग्रेटर नोएडा निवासी उदय नारायण अपने साथियों के साथ हरिद्वार में कांवड़ लेने पहुँचे थे। तो वहीं रविवार की सुबह वो कांवड़ लेकर नारसन कस्बे के तिराहे पर पहुँचे तो एक अज्ञात वाहन ने उन्हें टक्कर मार दी। हादसे में वो गंभीर रूप से घायल हो गए। आसपास के लोगों ने घटना की सूचना नारसन पुलिस चौकी प्रभारी ब्रजपाल सिंह को दी। सूचना मिलते ही वो मौके पर पहुँचे और जानकारी ली। साथ ही एंबुलेंस से रोहित को रुड़की के सिविल अस्पताल पहुँचाया गया, जहाँ डॉक्टरों ने रोहित को मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने इस घटना की सूचना रोहित के परिजनों को भी दी है और सूचना मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। कार्यवाहक कोतवाली प्रभारी रफत अली ने भी ये जानकारी दी कि शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम कराया जा रहा है और इसी के साथ ही जिस वाहन ने टक्कर मारी है उसकी तलाशी के लिए आसपास लगे कैमरे को भी खंगाला जा रहा है। और समाजवादी पार्टी के एक पोलिंग एजेंट को पीटने के आरोप में जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के संस्थापक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ़ राजा भैया के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई। आपको बता दें कि कूड़ा थाने में दर्ज प्राथमिकी में इस मामले में राजा भैया और सत्रह अन्य का नाम शामिल है। बता दें कि समाजवादी पार्टी प्रत्याशी गुलशन यादव के काफिले पर कल प्रतापगढ़ी के पहाड़पुर के पास कुछ बदमाशों ने हमला कर दिया था। इस दौरान यादव बाल बाल बच गए, लेकिन हमले में उनकी कार क्षतिग्रस्त हो गई। बाद में उन्होंने हमले के लिए रघुराज प्रताप सिंह उर्फ़ राजा भैया को जिम्मेदार ठहराया। हालाँकि राजा भैया ने कथित हमले से कोई लेना देना न होना बताया है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं ऐसा कुछ क्यों करूँगा और चुनाव खराब क्यों करूँगा, ये सहानुभूति पाने के लिए किया गया कार्य है। इस दौरान राजा भैया लगातार छह बार से विधायक चुने गए हैं। आपको बताते चलें कि पिछले चुनावों में राजा भैया की समाजवादी पार्टी का काफी समर्थन रहा है और पिछले पंद्रह सालों से सपा ने उनके खिलाफ अपना प्रत्याशी भी घोषित नहीं किया था, लेकिन इस बार सपा ने राजा भैया के खिलाफ गुलशन यादव को कुंडा सीट से अपना उम्मीदवार बनाया है।